नमस्कार दोस्तों, हम बातें करेंगे शरारती और नटखट जानवरों की। शरारती और नटखट जानवरों की बातें की जाए तो सबसे पहले दिमाग में बंदर का ही ख्याल आता है। हमें, हमने इसे पेड़ों पर उछलते कूदते देखा है तो मदारी के इशारों पर करतब दिखाते हुए भी। कई फिल्मों में अपने कारनामों से इसने खूब हंसाया है हमें। लेकिन क्या आप जानते हैं कि बंदर जितना नटखट है उतना ही बुद्धिमान भी। ये कई अंकों को समझ सकता है, गिन सकता है और यहाँ तक कि मैथ्स के कई सम्स भी सॉल्व कर सकता है। एक दूसरे को संवारते हुए तो आपने इसे देखा ही होगा, लेकिन ये आप जानकर हैरान होंगे कि ये दर्पण में, मिरर में आप खुद को पहचान भी सकता है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग बातें हम आपसे शेयर करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, चैनल को Subscribe कीजिए। वर्ल्ड में बंदरों की कुल 264 प्रजातियों की खोज की जा चुकी है और इंडिया में ज़्यादातर मात्रा में ममाक व लंगूर प्रजातियां पाई जाती है। बंदर नकल करने में माहिर होते हैं, वे इंसान की हूबहू नकल कर सकते हैं और अक्सर आप, आपने बंदरों को इंसान की नकल करते देखा भी होगा। आपको जानकर हैरानी होगी कि चीन के लोग बंदरों का गोश्त बड़े चाव से खाते हैं। चीन में मरे हुए बंदरों का दिमाग इन लोगों की पहली पसंद है। क्या आप जानते हैं कि बंदरों को अंतरिक्ष में भी भेजा जा चुका है? अंतरिक्ष में भेजा जाने वाला पहला बंदर एल्बर्ट था। पृथ्वी पर पाए जाने वाला सबसे छोटा बंदर जस्ट 4.6 इंच उसका साइज है। क्या आप जानते हैं कि बंदर ही एकमात्र ऐसा जीव है जिससे इंसानों का डीएनए मैच करता है? आपको जानकर हैरानी होगी कि बंदरों में इंसानों की तरह टीबी की बीमारी हो सकती है। बंदरों को इंसानों द्वारा छूना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अगर आप ऐसा करने की कोशिश करते हैं तो बंदर आपको काट भी सकता है। तो नेक्स्ट टाइम बंदरों से अलर्ट रहिएगा दोस्तों। क्या आप जानते हैं कि बंदरों को साइन लैंग्वेज सिखाई जा सकती है और इन्हें गिनती करना भी आसानी से सिखाया जा सकता है? जापान में बंदरों को एक अजब ही तरह की ट्रेनिंग दी जाती है, जिसके तहत यहाँ होटलों में बंदर को वेटर के रूप में रखा जाता है। है ना बहुत ही अलग और अद्भुत बात। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। बंदर एक सामाजिक प्राणी है और यह परिवार बनाकर रहते हैं। इंसानों की तरह बंदरों के भी फिंगरप्रिंट्स लिए जा सकते हैं, क्योंकि बंदरों की उंगलियां भी इंसानों की तरह ही होती है। बंदर के बारे में यह कहा जाता है कि ये धरती पर लगभग 50 लाख साल से मौजूद है। स्पाइडर monkey की पूंछ इतनी मजबूत होती है कि अपने शरीर का पूरा वजन उठा सकते हैं।
बंदर एकमात्र ऐसा जानवर है जो हम इंसानों की तरह केले को छील कर खाता है। बंदरों की उम्र 10 से 50 वर्ष तक ही होती है। चार्ल्स डार्विन ने बताया था कि हमारे पूर्वज पहले बंदर थे। समय के साथ शारीरिक और मानसिक बदलाव होता गया और हम बाद में इंसान बन गए। बंदरों की ज़्यादातर प्रजातियाँ पेड़ों पर ही रहती है, लेकिन कुछ एक बंदर ऐसे भी हैं जो ज़मीन पर रहना पसंद करते हैं, जैसे बबून। मादा बंदर के गर्भ की जो टाइम पीरियड है, जो वो छः पाँच महीने से आठ महीने तक होती है। ज़्यादातर जो प्रेग्नेंट जो बंदर होते हैं वो एक टाइम में एक ही बच्चा जन्म देती है। हिंदू और बौद्ध धर्म में बंदरों को अपना एक ख़ास महत्व दिया गया है। बंदरों को बंदर को भगवान हनुमान से जोड़कर देखा जाता है। बंदर के सीने में दिल होता है या नहीं? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल हाँ, बंदर के सीने में भी दिल होता है। एप्स और स्पाइडर monkey हाथों से झूलते हुए पेड़ों की एक शाखा से दूसरी शाखा पर जा सकते हैं, लेकिन अन्य monkey ऐसा नहीं कर सकते। वे पेड़ की शाखाओं पे चल सकते हैं। सबसे तेज़ आवाज़ निकालने वाला हॉलर monkey है, जिसकी तेज़ आवाज़ जंगल में लगभग तीन किलोमीटर और खुले एरिया में, ओपन एरिया में अप्रॉक्सीमेटली पाँच किलोमीटर के से भी ज़्यादा अधिक दूर तक सुनी जा सकती है। बंदरों से मनुष्य में फैलने वाली बहुत सारी बीमारियाँ हैं, जैसे Ebola resistant, yellow fever, monkey pox, B virus और इसके अलावा बहुत सारी और भी बीमारियाँ हो आ, हो सकती हैं जो अभी तक पहचानी नहीं गई है। तो दोस्तों, हमारे चैनल को Like करें, Subscribe करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें। तो मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ।